नमस्कार दोस्तों, मैं आपको आज सिखाने वाला हूं कि कैसे आप किसी भी फोटो या screenshot से PDF कन्वर्ट कर सकते हो। एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, मैं किसी भी ऐप के प्रमोशन करने के लिए इसको नहीं बना रहा हूं, केवल और केवल आपकी सुविधा के लिए बना रहा हूं। मैं भी इस ऐप का यूज करता हूं। तो जैसे आप मेरी वीडियो देखते हैं तो आप बहुत सारे screenshot यूट्यूब से ले लेते हो और आपके फोल्डर में पड़ी रहती हैं। तो ऐसा हो जाए कि आप कोई भी वीडियो देख रहे हो, उसकी 10-15 screenshot आपने ले ली है और आप उसका PDF बना लो आसानी से, तो किसी से PDF मांगने की ज़रूरत ही ना पड़े। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि एक ऐप है जिसका नाम है जेपीजी टू PDF कन्वर्टर, आपको ये प्ले स्टोर में मिल जाएगा। इसकी लिंक मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में दे सकूं, अगर कॉपीराइट नहीं आएगा तो, ठीक है। तो ये ऐप है, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे ही ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पर फाइल लिखा हुआ है, फाइल को टच करेंगे तो ये रिसेंट वाली फ़ोटो आपको दिखने लगेंगी। तो अगर आपने रिसेंट में screenshot लिया हुआ है तो ऊपर टिक करते चलिए, सब सेलेक्ट हो जाएंगी और सेलेक्ट होने के बाद ऊपर डन लिखा हुआ है, इसको टिक करना है। अगर रिसेंट में नहीं लिया हुआ है आपने तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ऑल फाइल लिखा हुआ है, ऑल Image, तो ऑल Image में जाना है और यहाँ से अपना फोल्डर सेलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर screenshot वाला फोल्डर मैंने सेलेक्ट किया और screenshot जितने भी मैंने लिए थे किसी भी टॉपिक के, तो यहाँ पर आप देख ही रहे हो, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। और सेलेक्ट करने के बाद जब मैंने इनको सेलेक्ट कर लिया तो ऊपर लिखा हुआ है डन। तो डन को मैंने जैसे ही टच किया तो ऐसा इंटरफेस आ गया और यहाँ पर लिखा हुआ है कन्वर्ट टू PDF, ठीक है। तो इसको जैसे ही टच करेंगे तो मेरा PDF बन जाएगा। तो ये देखिए मेरा PDF बन चुका है। तो आपके अब स्टोरेज में ये PDF सेव हो चुका है, तो आप चाहें तो वहाँ पर जाकर उसको रीनेम कर सकते हैं, मतलब अपनी सुविधा के अनुसार उसका नाम रख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगी। कोई भी बताता नहीं है क्योंकि कोई भी फ्री में किसी भी ऐप का प्रमोशन नहीं करेगा, लेकिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसलिए मैंने ये आपको बता दिया। अब आपको बहुत सारी screenshot रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।